एक भाई कमेंट करके बोल रहे थे कि मैंने अपने चैनल पे 10 मिलियन का व्यूज कंप्लीट कर लिया है और अपने चैनल को मैं monetization के लिए जैसा अप्लाई किया तो मेरा चैनल का जो monetization है वो रिजेक्ट हो गया। तो ऐसा क्यों हो रहा है? और ऐसे मैंने बहुत सारे Shorts Channel देखे हैं जो अपने चैनल पे 10 मिलियन का व्यूज कंप्लीट करने के बाद monetization के लिए जब अप्लाई करते हैं तो उनका चैनल मोनेटाइज नहीं होता है, monetization से यूट्यूब रिजेक्ट कर दे रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? और अगर आप लोग के साथ भी ऐसा प्रॉब्लम है या फिर आप भी शॉर्ट वीडियो बनाते हैं तो इस Video को आपको एंड तक देखना है, क्योंकि इस Video के अंदर मैं आप लोग को कुछ सेटिंग्स बताऊंगा, कुछ टिप्स बताऊंगा जो कि आपको अपने यूट्यूब चैनल के अंदर करना है। और अगर आप इन सेटिंग्स को अपने चैनल के अंदर अप्लाई करते हैं तो 50% चांस है कि आपका जो शॉर्ट चैनल रिजेक्ट हो गया है वो दोबारा मोनेटाइज हो जाए। तो कौन कौन सा सेटिंग है ये मैं आप लोग को प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा ताकि आप लोग अच्छे से इन सेटिंग को अपने चैनल पे कर सकते हैं। तो अगर आपको ये Video अगर अच्छी लगे तो इस Video को लाइक करना है और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है। तो कौन कौन सा सेटिंग है? तो दोस्तों मैंने बहुत दिन पहले एक Video बना करके आप लोग को बताया था कि यू अगर आप अपने चैनल को monetization के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो अप्लाई करने से पहले कुछ बातों को ध्यान में रखना होता है। अगर आप लोगों ने उस Video को नहीं देखा तो मैं ऊपर आई बटन में और Video के एंड में उस Video का लिंक डाल दूंगा, लेकिन इस Video को पूरा देखने के बाद आप उस Video को देखिएगा तो वहां से भी आप लोग को बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। अब यहाँ पे कौन कौन सा सेटिंग है, तो दोस्तों यहाँ जब भी YouTube अगर यहाँ पे हम लोग अपने चैनल पे 4000 घंटे का वॉच टाइम या फिर अगर 10 मिलियन व्यूज कंप्लीट करके अपने चैनल को monetization के लिए अप्लाई करते हैं तो YouTube यहाँ पे क्या चेक करता है हमारे चैनल पे, तो यहाँ पे चेक करता है कि आ, आपके मतलब कोई भी चैनल है तो इसमें जो भी Video अपलोड किया जा रहा है वो ओरिजिनल कंटेंट है या फिर नहीं है। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग दूसरे का कंटेंट अपलोड कर रहे हैं और reused content के कारण उनका जो चैनल है वो रिजेक्ट हो रहा है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को जो टिप्स बताऊंगा इससे 50% चांस है कि आप लोगों का जो reused content का प्रॉब्लम था ये सॉल्व हो जाए। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको यूट्यूब को बताना है कि आपका जो चैनल है, आप जो भी monetization के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसमें आप खुद आप काम कर रहे हैं, आप खुद से Video बना रहे हैं। तो ये कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पे आपको यूट्यूब को दिखाना पड़ेगा अपना चेहरा, अपना फेस आपको दिखाना पड़ेगा। तो ये अब कैसे कर सकते हैं, ऐसा तो नहीं है कि यूट्यूब आपके घर में आकर के आपको देखेगा। तो यहाँ पे आपको खुद से यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग करना होता है, आपको अपने चैनल पे आपको अपने वीडियोज में कुछ सेटिंग करना है जिससे यूट्यूब को ऑटोमेटिक पता चल जाएगा कि ये जो Video बना रहा है ये कौन बना रहा है, कैसा दिखता है, मतलब उसका सोशल मीडिया पे अकाउंट वगैरह है कि नहीं, ओरिजिनल बंदा है या फिर बॉट है, ये सारा कुछ उस, उसको ऑटोमेटिक पता चल जाएगा। तो यहाँ पे कौन कौन सा सेटिंग करना है, तो सबसे पहले तो आपको अपने चैनल पे आपको सोशल मीडिया का जो लिंक है, आप इंस्टाग्राम पे भी होंगे, फेसबुक पे भी होंगे और भी जहां जहां भी आपका सोशल मीडिया में लिंक है, ट्विटर वगैरह में, तो वो सारा आपको अपने चैनल के साथ लिंक करना है। और जो भी वीडियोस आपने अपने चैनल पे अपलोड करके रखा है उसमें भी आपको अपना सोशल मीडिया का लिंक ऐड करना है। अगर आपने ऐड नहीं करके रखा है और आपने अपने चैनल पे एकदम 200, 300, 500 Video अगर आपने अपलोड कर दिया है तो सारे वीडियोस में अगर आप एक एक करके अगर डिस्क्रिप्शन में जाकर के सोशल मीडिया का लिंक ऐड करेंगे तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा। तो मैं आप लोग को एक ऐसा मतलब शॉर्टकट बताता हूं जिससे आप एक ही मतलब एक ही बार में आप सारे वीडियोज के डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया का लिंक ऐड कर सकते हैं।
साथ में आपको क्या करना, आपको अपने चैनल में भी अबाउट सेक्शन जो होता है उसमें भी आपको अपना सोशल मीडिया का लिंक आपको ऐड करना है और जो डिस्क्लेमर होता है कॉपीराइट का वो भी आपको अपने सारे वीडियोस में डालना है। तो ये सारा सेटिंग कैसे करना है चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ। तो सबसे पहले तो Video के डिस्क्रिप्शन में मैं टेलीग्राम का मतलब जो डिस्क्लेमर है वो मैं डिस्क्रिप्शन में ही दे देता, लेकिन वहां से डिस्क्रिप्शन से कॉपी नहीं होता है तो आप कॉपी नहीं कर पाएंगे, इसलिए मैंने टेलीग्राम पे वो डाल दिया है। तो आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल ग्रुप का लिंक आपको मिल रहा होगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे इस टेलीग्राम के अंदर आ जाएंगे। अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, ज्वाइन नहीं करना है तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो डिस्क्लेमर है इसको आपको कॉपी करना है, इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है और ऊपर यहाँ पे आपको कॉपी का एक बटन मिलता है, इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो ये जो डिस्क्लेमर है कॉपी हो गया है। अब आपको क्या करना है, तो आपके फोन में इस तरीके का एक नोट होगा, नोट एप्लीकेशन जो है उसको आपको ओपन करना है और ओपन करने के बाद जो अभी आपने डिस्क्लेमर कॉपी किया Telegram Group से उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। अब मैंने यहाँ पे पेस्ट किया। अब आपको क्या करना, आपका जो सोशल मीडिया का लिंक है उसको भी कॉपी करके यहाँ पे डालना है, जैसे मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिखा है इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक। अब आपको क्या करना है, इंस्टाग्राम और ट्विटर और फेसबुक का लिंक आपको कॉपी करना अपने प्रोफाइल का और यहाँ पे ला करके पेस्ट कर देना है। अब यहाँ पे आपका सोशल मीडिया का भी लिंक आ जाएगा और ये जो डिस्क्लेमर है ये भी आ जाएगा। अब यहाँ पे सारा कुछ हो गया। अब आपको क्या करना है, ये पूरा आपको कॉपी करना है लिंक के साथ और डिस्क्लेमर भी एक साथ कॉपी हो जाएगा। तो ये सारा एक साथ अब कॉपी हो गया। अब आपको नेक्स्ट सेटिंग क्या क्या करना है, तो आपको सबसे पहले तो क्रोम ब्राउजर को आपको ओपन करना है और जैसा आप क्रोम ब्राउजर ओपन करते हो तो ऐसा इंटरफेस आता है। तो यहाँ पे आप youtube.com या फिर नीचे आपको यूट्यूब का लोगो दिखता है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलता है। तो आपको ये जो एरो मिलता है आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन मिलता है, इस पे चेकबॉक्स पे टिक कर देना है। अब यहाँ पे ऐसा ओपन हो जाता है। तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे आपको क्या करना मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, यहाँ पे थोड़ा नेटवर्क स्लो है तो यहाँ पे आपको क्या करना मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। ये जो आपकी यूट्यूब चैनल का प्रोफाइल मिलता है आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है यूट्यूब स्टूडियो का, तो आपको इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करके रखना है और open in new tab in group का जो ऑप्शन मिलता है इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो नीचे साइड देख सकते हैं आपको दो यूट्यूब का लोगो दिख रहा है। तो अभी फर्स्ट में क्लिक है तो आपको क्या करना है, सेकंड यूट्यूब के लोगो पे क्लिक कर देना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऐसा ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं नीचे आपको कंटिन्यू टू स्टूडियो का ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको क्लिक नहीं करना है। अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे ऊपर में तो आपका जो वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन वो ओपन होगा। तो जो नीचे ऑप्शन मिलता है इस पे क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्रोम ब्राउजर के अंदर आपके चैनल का जो स्टूडियो है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं मेरे चैनल का स्टूडियो ओपन हो गया। अब यहाँ पे जो आपको कंटेंट का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। ये जो आपको ऑप्शन मिलता है इसके ऊपर क्लिक करने हैं।
अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपने अपने चैनल पे जितना भी वीडियोज अपलोड करके रखा है वो सारा यहाँ पे शो हो जाता है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप थोड़ा सा साइड में अगर देखते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ बॉक्स बना हुआ मिलता है, इधर देख सकते हैं, एक एक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन अगर मैंने आप लोग को बताया कि जो अभी आपका सोशल मीडिया का लिंक है वो सारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आना चाहिए और जो डिस्क्लेमर है वो भी डिस्क्रिप्शन में आपको ऐड करना है। अब एक एक करके करेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो आपको ये सारे चेकबॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। मैं आप लोग को दिखाता हूँ, यहाँ पे आपको जो चेकबॉक्स मिलता है इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं तीसरी वीडियो अभी सेलेक्ट हुआ है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं सेलेक्ट ऑल का जो आपको ऑप्शन मिलता है इस पे क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो मेरे चैनल पे जितने सारे वीडियोस हैं 500, 600, 200 जितना भी है सारा यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर आप लोग ध्यान देंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हैं एडिट का। तो आपको क्या करना है, एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और अब यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन मिल जाता है कि आप अपने वीडियो का टाइटल एडिट करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन, टैग, विजिबिलिटी, monetization और भी बहुत सारा ऑप्शन। तो आपको क्या एडिट करना है, आपको डिस्क्रिप्शन एडिट करना है। तो ये जो डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन मिलता है इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में क्या ऐड करना है वो आपको यहाँ पे डाल देना है। तो जो आपने कॉपी किया उसको यहाँ पे इस तरीके से आपको क्या करना है, पेस्ट कर देना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे सारे जो भी मैंने अपने चैनल पे जितने भी वीडियोज डाले हैं सारे वीडियोज का डिस्क्रिप्शन से इस तरीके से यहाँ पे आ चुका है, मतलब सारे वीडियोज में ऐड हो गया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं अपडेट वीडियोज का ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये जो आपने डिस्क्लेमर और जो भी आपने सोशल मीडिया का लिंक ऐड किया वो सारे वीडियो में आ जाएगा। तो मुझे तो यहाँ पे चेंज नहीं करना है तो मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप एक ही बार में अपने सारे वीडियोस का डिस्क्रिप्शन अपडेट कर सकते हैं। अब आपको क्या करना, आपको अपने चैनल का जो अबाउट सेक्शन है उसमें आपको सोशल मीडिया का लिंक ऐड करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कस्टमाइजेशन का एक लोगो मिलता है, आइकन मिलता है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलता है, एक लेआउट, ब्रांडिंग और बेसिक इन्फो। तो आपको क्या करना है, बेसिक इन्फो के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो नीचे आप थोड़ा सा अगर ऊपर स्क्रॉल मतलब करते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है लिंक्स का। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिंक लिखा हुआ है। और मैं अगर आप मेरे भी चैनल के अबाउट सेक्शन में जाकर के देखेंगे तो वहाँ पे ट्विटर, इंस्टाग्राम और मेरा जो दूसरा चैनल है मैंने उसको ऐड करके रखा है। तो यहाँ पे आपको इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक ये तीन सोशल मीडिया का जो लिंक है उसको ऐड करना है, ताकि यूट्यूब आपके चैनल को जब भी रिव्यू करे तो उसको पता चले कि ये जो चैनल है ये कौन बंदा है, मतलब ये रियल बंदा है या फिर बॉट काम कर रहा है। तो ये आपको दिखाना है। तो यहाँ पे आपको ट्विटर यहाँ पे डालना है, मतलब जो भी आपका सोशल मीडिया है उसका टाइटल इधर डालना है और जो आपका लिंक है वो आपको इधर डाल देना है। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से आप यहाँ पे इधर मतलब इंस्टाग्राम लिख दीजिए, यहाँ पे इंस्टाग्राम का लिंक, इधर ट्विटर लिख दीजिए, यहाँ ट्विटर का लिंक, इधर फेसबुक लिख दीजिए, यहाँ फेसबुक का लिंक। तो इस तरीके से आपको लिंक ऐड करना है। उसके बाद जैसा आप यहाँ पे लिंक ऐड कर लेते हैं तो आपको क्या करना, ऊपर यहाँ पे आपको एक पब्लिश का बटन मिलता है, आपको इसके ऊपर क्लिक करके आपको सेव कर लेना है। अब यहाँ पे आपके चैनल पे भी सोशल मीडिया का लिंक ऐड हो गया, सारे वीडियोज पे भी सोशल मीडिया का लिंक ऐड हो चुका है। अब इसके बाद भी आप लोग को कुछ काम करना है, जैसे आपका जब भी आप अपने चैनल को monetization के लिए अप्लाई करते हैं तो वो रिजेक्ट करता है, तो वहां पे बोलता है कि आपको कम से कम यहाँ पे आपको चौदह दिन या फिर अट्ठाईस दिन आपको वेट करना है, उसके बाद आप री अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको चौदह दिन या फिर अट्ठाईस दिन का जो टाइम मिलता है, इसमें आपको कुछ फेस का मतलब अपना फेस का चेहरा का आपको Video अपने चैनल पे अपलोड करना है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं होगा, आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। इसलिए अगर आप लॉन्ग Video बना बना पाते हैं तो लॉन्ग Video आप अपने फेस के साथ अपने चैनल पे बना करके अपलोड कीजिए, या फिर अगर आप शॉर्ट Video बनाते हैं तो शॉर्ट Video ही आप अपने फेस के साथ अपने बना करके अपने चैनल पे अपलोड कीजिए। अगर आप फेस के साथ वॉइस के साथ अपना Video अपलोड नहीं करेंगे तो फिर से आपका चैनल रिजेक्ट कर देगा। तो इस तरीके से आप अपने चैनल पे जो Reused Content का प्रॉब्लम था इसको सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन इतना सारा काम करने के बाद भी फिफ्टी परसेंट चांस है कि आपका चैनल मोनेटाइज होगा। अब फिफ्टी परसेंट क्यों है? तो यहाँ पे जो भी आप दूसरे का Video डाउनलोड करके अपने चैनल पे अपलोड किए उसमें अभी वो मोस्ट पॉपुलर Video होगा और उसको तो आप डिलीट कर नहीं सकते, और जब तक वो डिलीट नहीं होगा तो यूट्यूब तो डायरेक्ट उसी को जाकर के चेक करेगा कि ये किसका Video, ये ओरिजिनल कंटेंट है कि नहीं। तो वो जब तक मतलब मोस्ट पॉपुलर Video में आपका खुद का Video होना चाहिए, वही ज्यादातर यूट्यूब चेक करता है। तो यहाँ पे आपका जब वो तो आप डिलीट नहीं कर पाएंगे, तो अभी जो लेटेस्ट आप वीडियोज अपलोड करेंगे उसमें ट्राई कीजिए कि आपका फेस हो या फिर आपका वॉइस हो। अगर इस तरीके से आप ओरिजिनल अपना कंटेंट बनाएंगे तो आपका चैनल मोनेटाइज हो सकता है। तो ये कुछ टिप्स था, ये कुछ सेटिंग था जो कि आपको अपने चैनल पे अप्लाई करना है और शायद आपका चैनल मोनेटाइज हो जाए और शॉर्ट Video से भी अर्निंग कर लें। तो आप लोग को सारा कुछ समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और जहां तक मुझे जो भी समझ में आएगा मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगा। तो आपको इस Video को लाइक करना है, शेयर करना है और इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि इसी तरीके का यूजफुल वीडियोज आपको इस चैनल पे हमेशा देखने के लिए मिलता रहता है।